Hello friends, welcome to Upadhyay learning concept. दोस्तों, परसेंटेज की जो सीरीज चल रही है NTPC के लिए वो जारी है और उसमें मैं कोशिश करूंगा कि एक एक टाइप के क्वेश्चन को एक एक वीडियो में कंप्लीट करा दिया जाए। इस वीडियो में मैं दो टाइप के क्वेश्चन को कवर करूंगा। आज इस वीडियो में मैं सबसे पहले तो कवर करूंगा एरिया में वृद्धि और कमी वाले क्वेश्चन, और दूसरा मैं कवर करने वाला हूं पॉपुलेशन बेस्ड क्वेश्चन। दोनों का प्रारूप सेम ही है, दोनों क्वेश्चन सेम तरीके से ही सॉल्व होंगे, तो दोनों को मैंने एक साथ ले लिया है। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी तरीके से चल रही होगी और आपने जो अब तक पुरानी वीडियो नहीं देखी हैं तो वीडियो को उन्हें जाके पहले देख लो, उसके बाद में इसे देख लेना, क्योंकि बेसिक वैल्यू ज़्यादा ज़रूरी होती है सीखना। और आज हिंदी दिवस पर आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। ठीक है, चलिए भाई, पहला क्वेश्चन आज का। देखो, क्वेश्चन से पहले ना मैं कुछ आपको कंसेप्ट बताना चाहता हूँ। कंसेप्ट में क्या होता है कि इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट का ना लगातार दो बार इंक्रीमेंट होता है, दो बार डिक्रीमेंट होता है, तो इसकी कुछ जो एग्जैक्ट वैल्यू है ना, जो ज़्यादा बार यूज होती है, वो आप याद कर लें तो ज़्यादा बेहतर है। ठीक है, जैसे कोई व्यक्ति कह रहा है कि एक वैल्यू पहले दस परसेंट बढ़ी, फिर दस परसेंट बढ़ी, तो अब आप क्या करोगे ना, दस परसेंट बढ़ा के फिर दस परसेंट बढ़ाओगे, तो आपको ये सीधे सीधे पता होना चाहिए कि अगर दस परसेंट को मैं फर्स्ट एक बार बढ़ाता हूँ सीधे सीधे तो वो तो दस परसेंट बढ़ती है, और जैसे ही मैं दोबारा में बढ़ा देता हूँ वो इक्कीस इक्कीस परसेंट बढ़ जाती है, और तीसरी बार की जब ये बात आ जाती है तो thirty three point one percent increase हो जाती है। इससे पता है आपको क्या फ़ायदा होगा, जैसे कि पॉपुलेशन की बात आए या एरिया की आए या आगे प्रॉफिट लॉस या एस आई में भी बात आएगी, इन कंसेप्ट को इसको ज़रूर समझ लेना जो मैं बताना चाह रहा हूँ, क्योंकि कंसेप्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसमें। आपको पता है कि आपसे कहा कि तीन वर्ष के बाद में कोई जनसंख्या दस प्रतिशत की दर से बढ़ रही है और इतनी जनसंख्या हो रही है, तो आप या तो सॉल्व करोगे या फिर सीधे सीधे आपको पता है क्या होगा कि भाई तीन साल में दस परसेंट के रेट से क्या हो जाएगी, thirty three point three thirty three point one percent मेरी इंक्रीज हो जाएगी। इसका मतलब अब आप क्या करोगे कि आपकी जो पॉपुलेशन है एक सौ तैंतीस पॉइंट वन परसेंट होगी, या तो ये वैल्यू दे रखी होगी तो आप इसके बराबर रख दोगे, या फिर आपको ये वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो एक सौ तैंतीस पॉइंट वन डिवाइड बाई हंड्रेड कर सकते हो। तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा आसान होने वाला है। ठीक है, मैं ये नहीं कहूँगा कि हर वैल्यू को रटा जा सकता है, जी नहीं, बिल्कुल नहीं रटा जा सकता, लेकिन कुछ स्टैंडर्ड हैं जिनका बार बार इस्तेमाल होता है, आप उनको तो कर सकते हो। दूसरा पॉइंट में ये दस के लिए हो गया, ये क्या है, मेरा फर्स्ट टाइम इंक्रीमेंट हो रहा है, ये मेरा सेकंड टाइम इंक्रीमेंट हो रहा है और ये मेरा थर्ड टाइम इंक्रीमेंट हो रहा है सक्सेसिव की केस में। केस में सक्सेसिव के केस में। अच्छा, दूसरी परसेंट की मैं बात करता हूँ, एक होता है बीस परसेंट वाला। तो बीस परसेंट में भाई अगर फर्स्ट ईयर में आप देखते हो तो वो बीस परसेंट ही रहेगा, या पहली बार बीस परसेंट रहेगा, जब दोबारा आप इसको बढ़ाओगे तो ये फोर्टी फोर परसेंट हो जाता है।
और अगर मैं ये थर्ड टाइम की बात करता हूँ कि यानी 20% का सक्सेसिव तीन बार आपको लगाना हो तो ये कितना इंक्रीमेंट हो जाएगा, 72.8%। ठीक है, तो आपको ये स्टैंडर्ड वैल्यू है, मतलब जिनका जनरली हम इस्तेमाल करते हैं। अच्छा, थर्ड का मैं एक आपको बताता हूँ कि 5% की वैल्यू, अब जिसकी जहाँ तक ज़रूरत है उतना मैं आपको बताऊंगा। देखो, अगर 5% के लिए फर्स्ट टाइम आप बात करोगे तो फर्स्ट टाइम में आप क्या पाओगे, फर्स्ट टाइम में आपको मिलेगा ये 5% और सेकंड टाइम में ये टेन पॉइंट के टू फाइव परसेंट, और थर्ड टाइम की मैं बात करता हूँ तो ये हो जाता है fifteen point seven six two five percent. ठीक है, अब देखो आप ये कहोगे कि सर क्या इतनी लंबी वैल्यू याद करने की ज़रूरत है? भाई ज़रूरत नहीं है, लेकिन जब भी आपको क्वेश्चन होंगे तो आपके साथ एक ऑप्शन भी होता है। अब ऑप्शन में आप ये देखोगे कि वो वैल्यू लगभग कितने के बराबर है, ये 15.75 यानी लगभग लगभग पौने सोलह के बराबर है, तो 16 से कम आएगी। तो इस तरीके से आप आइडिया लगा सकते हो। क्वेश्चन बताऊंगा मैं, नो डाउट जब आएंगे इस तरीके के क्वेश्चन तो मैं उस पर बताऊंगा कि कैसे आप इस पर आइडिया लगा सकते हो, जहां ऑप्शन वाले क्वेश्चन होंगे। ठीक है, लेकिन इनको आप साथ ही साथ याद करते हुए चलना, जितना भी हो सकता है एक एक बार रिवाइज मार लेना, क्या फ़र्क पड़ता है। ठीक है, अच्छा इसके बाद में मैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ आ जाता हूँ। तो जैसे 25% है तो भाई 25% का दो साल के लिए, एक साल के लिए तो 25% ही रहता है। अगर मैं यही बात दो साल के लिए करता हूं तो ये कितना हो जाएगा भाई, ये हो जाता है 56.25%। ठीक है, 56.25%। अरे बात क्लियर हो रही है ना? इसमें तीन साल के लिए कोई ज़रूरत नहीं है आपको। वैसे मैं आपको बता देता हूँ 95 पॉइंट समथिंग परसेंट आ जाता है, यानी लगभग डबल होने वाला होता है, लगभग डबल, डबल हो नहीं पाता, तो ऐसे भी याद कर पाओगे। मेरे पास डेटा है, मैं उसे लिख देता हूँ 95 पॉइंट के थ्री वन टू फाइव परसेंट, ठीक है ना, मैं तो लिख देता हूँ इसे। चलिए, तो ये हो गया तीन साल के लिए। अच्छा, चौथा वैल्यू जो है, अभी देखो आपने देखा कि कोई भी वैल्यू तीन साल में अपने आप पे डबल नहीं हो पा रही है। सी I S I में इसका बहुत इस्तेमाल होने वाला होगा। थर्टी परसेंट को आप देख लेते हैं भाई, तो थर्टी परसेंट में क्या मिलता है कि थर्टी परसेंट का मतलब हो गया, अ, पहले साल के लिए तो थर्टी परसेंट रहेगा, सेकंड के लिए ये सिक्सटी नाइन परसेंट हो जाएगा, और जब हम थर्ड ईयर की बात करेंगे तो एक सौ उन्नीस पॉइंट सात, ये थर्ड ईयर में एक सौ उन्नीस पॉइंट सेवन परसेंट की बात हो जाएगी। और अब ये निकाला कैसे है ये बात भी आपको पता होना चाहिए। देखो इस टेबल का पहले तो एक स्क्रीनशॉट लो, उसके बाद मैं बताता हूँ कि ये निकाले कैसे हैं मैंने, ठीक है ना। तो जैसे अभी मैंने निकालने की प्रोसीजर क्या होती है इसकी, कि वही सक्सेसिव चेंज, क्या सक्सेसिव चेंज, सक्सेसिव चेंज की जो बात होगी ये हो जाएगा ए प्लस के बी प्लस के ए बी बटे सौ, ठीक है। ये तो बढ़ने बढ़ने वाली बात थी, ठीक है। तो इस तरीके से आप इन्हें कर सकते हो। दूसरा, दूसरा क्या हो जाएगा कि कुछ और वैल्यू भी मैं बताता हूँ जिनको सक्सेसिव के रेट से बार बार आप फॉर्मूला ना लगाएं, इस वजह से मैंने ये आपके सामने लिख दी है वैल्यू, ठीक है। चलो नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ लेते हैं हम भाई, ये नोट हो गया होगा। चलो भाई नेक्स्ट पॉइंट की तरफ आ जाते हैं। अब आ जाते हैं हम क्वेश्चन पे। तो मैं उम्मीद करूंगा कि ये आपको कंसेप्ट तो समझ में आ ही गया होगा कि आपको क्या करना है, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं पहला question. Length of a rectangle field is increased by 20% and its breadth is also increased by 10%. By how much percent its area will be changed? अब हर पॉइंट आपको पता होना चाहिए कि हम सक्सेसिव लगा क्यों रहे हैं। सक्सेसिव का मतलब है यहाँ मल्टीप्लाई वाला जस्ट जहाँ भी सिस्टम आ जाता है वहाँ सक्सेसिव लग जाता है। देखो वैसे तो आपको पता है कि इसका एरिया आप ए प्लस बी के फॉर्मूले से निकाल दोगे कि ए प्लस बी प्लस के ए बी बटे सौ, और जब आप इसको चेक करते हो तो ये सीधे सीधे आ जाता है थर्टी टू परसेंट। ए की जगह आप टेन पुट कर दोगे, कर दो भाई, बी की जगह twenty, ten into twenty divide by hundred. अब ये सीधे सीधे सॉल्व होकर आ जाता है आपका थर्टी टू परसेंट। बट बात ये नहीं है कि थर्टी टू परसेंट आ गया, फिर बात क्या है उस बात पे फोकस करो। आपका कंसेप्ट कहाँ डेवलप हुआ, ये लगा कहाँ कहाँ, ये चीज़ें भी याद रखनी है। ये हर एक एरिया में लग जाएगा, घबराने की बात नहीं है, लेकिन फिर भी मैं एक बार आपको बेसिक, अ, इंफॉर्मेशन ज़रूर दे देता हूँ, बेसिक से बता देता हूँ। देखो समझो इसको, लेंथ, ब्रेथ और एरिया, ये हो गया मेरा ओरिजिनल और ये कर दिया मैंने न्यू, ठीक है। पहले, पहले ट्वेंटी परसेंट बढ़ रही है इसकी लेंथ, ट्वेंटी परसेंट का मतलब कितना होता है वन बाई फाइव, या आप इसी को टू बाई टेन भी लिख सकते हो, यानी पाँच पर बढ़ाओगे तो एक बढ़ाओगे छः हो जाएगा और दस पर बढ़ाओगे तो बारह हो जाएगा, फिर भी रेशियो आपका फाइव रेस टू सिक्स ही बचेगा। तो मैं अपनी सहूलियत के लिए दस से बारह कर लेता हूँ, बताऊंगा क्यों किया है। टेन परसेंट इसका मतलब क्या होता है वन बाई टेन, टेन का बढ़ करके क्या हो जाएगा इलेवन। आपने इनका मल्टीप्लाई किया तो ये कितना आ गया सौ, और बारह का ग्यारह में किया तो वन थर्टी टू। सौ पर कोई भी वैल्यू अपने आप में प्रतिशत कहलाती है, और जब प्रतिशत कहलाती है तो ये कितना आ गया आपका थर्टी टू परसेंट इंक्रीमेंट आ गया।
एरिया में 32% इंक्रीमेंट आ गया। इनका मल्टीप्लाई क्यों किया? क्योंकि एरिया जो होता है वो लेंथ इनटू ब्रेथ ये होता है, वही तो मैंने किया है। अच्छा, यहाँ पे आप कॉमन फैक्टर को हटा भी सकते हो। देखो ये मैं इसी क्वेश्चन को आगे सॉल्व करता हूँ, दोबारा इसे एक बार स्क्रीनशॉट ले लो। देखो मैं कंसेप्ट नहीं छोड़ना चाहता आपका, एक आध क्वेश्चन पे मैं ज़्यादा समय ले रहा हूँ ताकि आपका अच्छी तरीके से कंसेप्ट क्लियर हो सके। अगर आपको लगता है कि ये सारी चीज़ें आपको पता है तो आप आगे स्किप स्किप करके बढ़ सकते हो, ठीक है। देखो दूसरा, मैं इसको यहीं से हटा रहा हूँ। अब मैं आपको और क्या क्या करा सकता हूँ इसमें, समझना इसको कि दो से तो ये काल इस वाली वैल्यू में से जो भी कॉमन है, इस वाली वैल्यू में से जो भी कॉमन है आप हटा दो, खत्म कहानी। तो ये कितना आ जाएगा, पहले देखो मैंने 100 से, मैं आपको वही लिख रहा हूँ, 132 लिखा था। आपको पता है कि यहाँ से दो कॉमन है और दो कॉमन लिखोगे तो दो में कितना हो जाएगा, ये तो हो जाएगा 50 और ये कितना हो जाएगा 66। क्लियर हुआ ना? आप अगर यहाँ से भी इससे इसको हटा दो और इससे पहले भी यही कैलकुलेशन करते तब भी बात वही बनती कि ये कितना हो जाता कैंसिल करने के बाद 5 और 6, तो ये 50 आ गया और ये कितना आ गया 66 मल्टीप्लाई करने पर, क्योंकि एरिया इक्वल टू क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेथ। अच्छा, अब कितना बढ़ रहा है ये, ये बढ़ रहा है 16, 16। 100 पर अपने आप में कोई वैल्यू परसेंट होती है, 50 पे या 150 या 200 पे नहीं, तो आउट ऑफ 50 50 पे बढ़ रहा है इंटू 100% कितना आ गया, ये भी 32% ही आ गया। ऐसा मैंने ये 10 का 12 इस वजह से लिखा था कि मुझे 100 पर सीधे सीधे कितना मिल रहा था, 132 मिल रहा था। ठीक है भाई, क्लियर हुई ये बात, कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। एक छोटे से क्वेश्चन को मैंने ज़्यादा समय दिया है ताकि कि आप लोगों की जो कंसेप्ट है वो अच्छी तरीके से क्लियर हो सके। आगे बढ़ता हूँ, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। देखो आगे क्वेश्चन कह रहा है length of a rectangle field is increased by 20% and its breadth is decreased by 10%। तो ए प्लस बी के फॉर्मूले से अगर आप देखोगे तो 20% बढ़ रही है, 10% घट रही है, घटने के लिए आप माइनस लगाओगे। और ए इंटू बी, तो एक वैल्यू प्लस की दूसरी माइनस की, तो यानी यहाँ भी साइन आपका माइनस आ जाएगा, 10 इंटू ट्वेंटी डिवाइड बाई हंड्रेड। अब आपने जब इसको कैलकुलेट किया तो ये आ गया 8% और पॉजिटिव में है, इसका मतलब क्या है कि 8% आपका एरिया बढ़ जाएगा। बात यहाँ तक क्लियर हुई। दूसरा, आप उस मेथड पर मैं फोकस क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि वो इंपॉर्टेंट है। सेकंड मेथड को भी देखिए इसी क्वेश्चन में, 20%, भाई 20% का मतलब होता है वन बाई फाइव, यानी 5 का बढ़ के 6 हो गया, और 10% का मतलब होता है वन बाई टेन। अब यहाँ डिक्रीज हो रही है ये वैल्यू, तो डिक्रीज के लिए 10 का ऊपर वाली वैल्यू घटा के कितना हो जाएगा 9, ठीक है। और ये क्या था, लेंथ से ब्रेथ का रेशियो न्यू से ओरिजिनल, सॉरी ओरिजिनल से न्यू।
ठीक है, और ओरिजिनल वैल्यू ही हमारी क्या होती है, बेस वैल्यू। अच्छा, आपको पता है कि आप चाहो तो इसको भी थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लो, दो से ये पाँच आ जाएगा और दो से ये थ्री टाइम्स हो जाएगा, तो ऐसे सिंप्लीफाई कर सकते हो, आगे मैं करूंगा अभी। लेकिन मेरा मानना तो ये था कि अगर मैं पाँच की बजाय छः करने की बजाय दस की बजाय बारह कर लेता तो ज़्यादा फ़ायदा था, लेकिन ऐसा नहीं करूंगा मैं। अब मैं इसे और सिंप्लीफाई करके ही सॉल्व करूंगा। दो से ये पाँच बार आ गया और दो से ये तीन बार। इधर की कोई भी वैल्यू से इधर की कोई भी वैल्यू में कुछ भी कॉमन है आप हटा सकते हैं। क्लियर हुई ये बात? तो भाई पच्चीस और ये कितना आ गया सत्ताईस, कितना बढ़ रहा है पच्चीस से सत्ताईस, दो की वृद्धि हो रही है ट्वेंटी फाइव पे इंटू हंड्रेड परसेंट। अब आप इसको देखोगे तो ये आ जाएगा एट परसेंट। ठीक है, क्लियर हुआ, एट परसेंट बढ़ रहा है। तो ये था इसका तरीका, कैसे भी आप कर सकते हो। चलिए भाई नोट कर लिया होगा, आगे बढ़ता हूँ। आगे देखिए क्वेश्चन को, बहुत अच्छा शानदार शानदार से छोटे छोटे से क्वेश्चन है, एक ही टाइप के क्वेश्चन को पहले खत्म कराएंगे। देखो, length of a rectangle field is increased by ten percent और इसकी ब्रेथ को दस प्रतिशत घटा दिया जाता है, तो इसके क्षेत्रफल पर क्या प्रभाव पड़ेगा, ये आपसे पूछ रहा है। जब भी कोई वैल्यू सेम परसेंट से बढ़ रही है और सेम परसेंट से घट रही है, ऐसे में हमेशा जो एरिया होगा यानी जो उनके प्रोडक्ट पर फर्क पड़ेगा वो डिक्रीज्ड होकर वैल्यू आएगी। ठीक है, प्रोडक्ट वाली इस सिचुएशन में ही सक्सेसिव लगता है। अब आप देखोगे तो यहाँ पे क्या आ रहा है, ऐसे में कितने का लॉस होता है, x square by hundred percent का, तो एक परसेंट उसका एरिया घट जाएगा। ठीक है, एक परसेंट उसका एरिया घट जाएगा। क्लियर हुई ये बात? अच्छा, ये बात आपकी समझ में नहीं आ रही हो तो क्या किया है मैंने भाई, देखो एक पहली वैल्यू भी, पहली वैल्यू प्लस के दस थी, दूसरी माइनस के दस और माइनस के दस इंटू दस बट्टे सौ, यही तो करना था। तो ये वैल्यू तो कैंसिल हो गई ना, और इसकी वैल्यू को जब दो बार मल्टीप्लाई किया तो इसका मतलब क्या हो गया, ये मैंने इसका स्क्वायर कर दिया, ख़त्म कहानी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं भाई, नोट हो गया होगा। ठीक है, तो इसको मैं उस तरीके से नहीं बता रहा हूँ, जब ज़रूरत पड़ेगी तो बता भी देंगे। किसी वृत्त की त्रिज्या बीस प्रतिशत बढ़ जाती है तो इसके क्षेत्रफल पर क्या फ़र्क पड़ेगा। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है। तो एरिया ऑफ सर्कल ये होता है पाई आर स्क्वायर, यानी मेरा जो क्षेत्रफल है वो पाई पर निर्भर कर रहा है और दो बार आर के मल्टीपल पर निर्भर कर रहा है। ठीक है, ऐसी स्थिति में आपको क्या करना है, तो देखो जब दो बार आर आ रही है तो इसका मतलब क्या है, ए प्लस बी वाला फॉर्मूला लग जाएगा। और अभी स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था कि टेन परसेंट का अगर दो बार आपको सक्सेसिव लगा, सॉरी ट्वेंटी परसेंट का अगर आपको दो बार सक्सेसिव लगाना है तो आंसर कितना आ जाता है, फोर्टी फोर परसेंट। तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, फोर्टी फोर परसेंट। उसका एरिया बढ़ जाएगा फोर्टी फोर परसेंट। कैसे किया है, ए प्लस बी लगा करके किया है, ठीक है। दूसरा तरीका भी देख लो इसका भाई, ओरिजिनल से न्यू का रेशियो और क्या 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 है, पाई है, आर है और आर है, इन तीनों का मल्टीपल ही तो क्या बनता है, एरिया बनता है ना। ट्वेंटी परसेंट का बोलते हैं वन बाई फाइव। अब ये वैल्यू आपको रट जानी चाहिए, पाँच का छः और अगेन पाँच का छः, पच्चीस का छत्तीस। अब देखो आप ये कहोगे कि सर इसमें पाई का तो आपने इस्तेमाल ही नहीं किया। जी बिल्कुल करता हूँ मैं। मैं अगर यहाँ पाई लगा भी लेता हूँ तो दोनों के मल्टीपल में मुझे पाई मिलेगा। और आपको पहले ही ये बात मैं डिस्कस कर चुका हूँ कि जो कॉमन फैक्टर होते हैं उन्हें हटा दिया जाता है। इसका मतलब आपका ये पाई से ये पाई कैंसिल हो जाएगा, आपके पास केवल यही बचा। ग्यारह बढ़ रहा है ट्वेंटी फाइव पे, तो सौ पर कितना बढ़ेगा, सौ से मल्टीप्लाई कर दिया, कितना आ गया, फोर्टी फोर परसेंट। ठीक है, बस ये था इसका आंसर। तो उम्मीद करता हूँ ये बात आप समझ पाए होगे, इस तरीके के क्वेश्चन में कर पाओगे। आगे चलते हैं। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि एक गोले की त्रिज्या दस प्रतिशत बढ़ जाती है। ये तो क्या था, मेरा एरिया ऑफ सर्कल था। अब लेकिन गोला क्या होता है, थ्री डी जो होता है ना, गेंद जैसा होता है, वो होता है गोला। तो वॉल्यूम क्या होता है गोले का, यानी आयतन, वॉल्यूम ऑफ स्फीयर, गोले को स्फीयर बोलते हैं। और ये होता है फोर बाई थ्री पाई और आर क्यूब। जैसा अब भी मैंने आपको बताया था कि पिछली बार पाई से पाई कैंसिल हो गया था क्योंकि पाई दोनों साइड में था। इस बार ये जो कांस्टेंट टर्म है ये इधर बाई भी, इधर भी आएगा, यानी ओरिजिनल में भी आएगा और ये न्यू में भी आएगा, तो ये दोनों में फाइनल जाके कैंसिल हो जाएगा, तो इसका कोई फर्क नहीं पड़ेगा। किसका फर्क पड़ा? फर्क पड़ा आर का केवल तीन बार। और हमने क्या बताया है, और वैल्यू कितनी बढ़ रही है आर की, दस परसेंट बढ़ रही है तीन बार। तो आपको पता है ना, स्टार्टिंग की स्लाइड में बताया था कि ये स्टैंडर्ड टर्म यूज होते हैं, आप आंसर लिख सकते हो thirty three point one percent increase हो जाएगा। ये फ़ायदा है आगे टेबल जो पढ़ी है आपने आपका उसका। बट मैं आपको फिर भी बताऊंगा कि आपको क्या करना है। देखो आर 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 और चार बट्टे तीन भी लगा लो और पाई भी लगा लो, ठीक है। आर कितनी बढ़ रही है, दस परसेंट बढ़ रहा है, तो यानी दस का ग्यारह हो रहा है।
दस परसेंट का मतलब अब तो आप समझ ही गए होंगे कि दस का ग्यारह होता है, ठीक है, हज़ार और वन थ्री थ्री वन। अच्छा, पाई भी लग रहा है इसके साथ, तो आप पाई भी दोनों के साथ जोड़ सकते हो वैसे, क्योंकि चार बटे तीन इधर भी तो आएगा और पाई इधर भी आएगा, और आपको पता है कि जो भी कॉमन टर्म होते हैं इधर वाली वैल्यू में कहीं भी इधर कॉमन आ रहा है वो कट जाएगा, तो वो आपका सीधे सीधे कट गया और आंसर कितना आ जाएगा, सौ बना लो इसे, पॉइंट लग जाएगा एक, तो थर्टी थ्री पॉइंट वन परसेंट आ जाएगा। ठीक है, ये बात आपकी समझ में आ गई होगी। आगे बढ़ते हैं, अब आ जाते हैं पॉपुलेशन बेस्ड क्वेश्चन पे। ठीक है, पॉपुलेशन पे बहुत अच्छे और छोटे-छोटे क्वेश्चन बनते हैं, लेकिन एक बात ज़रूर समझनी होगी पॉपुलेशन में आपको कि पॉपुलेशन पिछले से बढ़कर के, यानी बेस वैल्यू क्या होती है हमारी, पीछे की पॉपुलेशन होती है, उस पर बढ़ के नई पॉपुलेशन प्राप्त होती है। एक बार मेरे साथ बोलो, क्या बोल रहा हूँ मैं? अरे बोलो तो सही, मैं सुन रहा हूँ। पीछे की वैल्यू पे बढ़ के नई वैल्यू प्राप्त होती है, यानी जो भी ऑपरेशन होता है वो पिछली वैल्यू पर होके मुझे नया मिलता है। घट भी रही है तो पिछली पे घट के तब नहीं मिलेगी। इसकी एग्जाम्पल के फॉर्मेट में समझो, जैसे मेरी 2001 में कुछ जनगणना थी, मैं यहाँ दशक की ही बात कर रहा हूँ, तो हम तो दस की वृद्धि वहाँ पे देखते हैं, लेकिन क्वेश्चन में पर ईयर की बात हो रही है। यहाँ 2011 में जो जनसंख्या बढ़ी तो लगभग 33 के आसपास जो भी बढ़ी थी, मैं वो पता है क्या बढ़ी होगी, इस पर 33 का ऑपरेशन लगा होगा, यानी इसका 33.33% जैसे भी है, इतना बढ़ने के बाद आपको 2011 की मिली होगी। ऐसा नहीं कर सकते कि आप इसमें से 33% घटा दो तब ये मिल जाएगी, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि ये वैल्यू कम है, इसका 33% कुछ और होगा और इसका 33% कुछ और होगा। ठीक है, अब आपसे क्वेश्चन कभी की बात करें, मैं 2011 की बात करूं, 2001 की करूं, आगे 2021 आ रहा है, तो 2021 में जो भी पॉपुलेशन होगी वो 2011 से बढ़ के आएगी, इस पर ऑपरेशन होगा, बेस वैल्यू ये होगी 2011। तो हमेशा ध्यान रखना है कि पिछली वैल्यू पे ऑपरेशन लगा के नई वैल्यू को प्राप्त करना होता है। और आप कोशिश ये करें कि इसी क्रम में लिखें कि पहले पहली वाली जो वैल्यू है यानी पास्ट की है चाहे वो, तो आप पास्ट की इधर लिख के प्रेजेंट की इधर लिख लो, अगर ये प्रेजेंट की है तो फ्यूचर की आप इधर लिख लो। इस तरीके से क्रम में लिखना है, क्रम में लिखना है, ईयर के बढ़ते हुए क्रम में। पहले वाली जो पहले थी 2005 का लिखना है तो 2005 में कहाँ लिखूंगा, 2005 यहाँ आ जाएगा, फिर उसके बाद 2011 आएगा। ठीक है, इस तरीके से एक सीक्वेंस में लिखना है। क्या बोल रहा हूँ मुझे पता है आपको नहीं समझ में आ रहा होगा, लेकिन क्वेश्चन के साथ में समझ में आ जाएगा। ये बातें तभी समझ में आती हैं जब क्वेश्चन सामने होता है। देखो कराने को तो मैं सीधे क्वेश्चन ही लिख दूं, लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं है।
जब तक आपको शब्द समझ में ना आए, ठीक है। और मैं यही काम मेरा रहता है कि मैं बड़े शांत स्वभाव से वही चीज़ पढ़ाने का प्रयास करता हूँ, भले ही चाहे आपको डिफ़िकल्ट लगे, ठीक है, लेकिन आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाना चाहिए, क्योंकि कुछ नया सीखने में थोड़ा सा दिमाग लगता है। अगर मैं आपसे कहूँ कि टू की टेबल सुनाऊँ तो आपको ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा, फटाफट सुना दोगे, लेकिन मैं कहूँ कि फोर्टी एट की सुना दो तो आप सोचोगे। तो इसका मतलब जहाँ सोचने को मजबूर होना पड़ रहा है वहाँ पे कुछ नया सीख रहे हो आप। देखो क्वेश्चन कह रहा है कि present population of a town is ten thousand, if the population is increased by twenty percent per annum, find the population after three year. आपको एक बात ध्यान रखनी है, प्रेजेंट दे रखी है और फ्यूचर की पूछ रहा है, तो यानी आफ्टर थ्री ईयर यही तो पूछ रहा है ना, ये वैल्यू आपसे पूछी जा रही है। तो ऑपरेशन किस पर होगा? प्रेजेंट पे, क्योंकि ये पहले की वैल्यू है, इस पर ऑपरेशन होकर ये वैल्यू मुझे मिलेगी। क्लियर हुई ये बात? अब वो 20 परसेंट पर साल बढ़ रही है, तो 20 परसेंट पर ईयर बढ़ने का मतलब है कि वन बाई फाइव, यानी पाँच का छः, पाँच का छः और पाँच का छः, ठीक है। आप एक बात और समझ सकते हैं, वैसे तो आप इसको डायरेक्ट मार देंगे, क्योंकि कैसे मारोगे डायरेक्ट वो भी बताता हूँ कि दस हज़ार है, इसी पे बढ़ रही है क्योंकि पीछे वाली वैल्यू पे बढ़ती है और पीछे वाली ये है, बीस बीस परसेंट तीन बार बढ़ती है तो सेवेंटी टू पॉइंट एट परसेंट बढ़ती है, ये मैं आपको बता चुका था। तो इसका seventy two point eight percent बढ़ जाएगी तीन साल में, ठीक है। तो कितना हो जाएगा ये, सीधे सीधे one seventy two point eight percent of ten thousand हो जाएगा। हो जाएगा या नहीं हो जाएगा बताओ? तो आपको क्या करना था, परसेंटेज से दो जीरो चली जाएंगी, एक पॉइंट एक जीरो को खा जाएगा, one seven two eight zero, सत्रह हज़ार दो सौ अस्सी मिलेगा। पहले ही पॉइंट में बताया था कि बीस बीस परसेंट का सक्सेसिव तीन साल के लिए यूज करते हो तो सेवेंटी टू पॉइंट एट परसेंट बढ़ता है, ठीक है। आप ये निकाल सकते थे, बट मेरा टारगेट ये है कि आप बिल्कुल बेसिक से समझाई जाए बातें। क्या बताओ इसमें पेन चलाने की ज़रूरत पड़ती है आपको? नहीं ना, लेकिन फिर भी हम चला रहे हैं तो कोई बात नहीं। अब एक सौ पच्चीस तो ये हो गया भाई, इनका मल्टीप्लाई किया क्योंकि सक्सेसिव के केस में मल्टीप्लाई होता है, और दो सौ सोलह ये हो गया, ठीक है। मुझे कौन सी पॉपुलेशन दे रखी है? मुझे प्रेजेंट पॉपुलेशन दे रखी है, और मेरी प्रेजेंट पॉपुलेशन कितनी निकल के आई है? एक सौ पच्चीस। एक सौ पच्चीस की वैल्यू कितने के बराबर है? दस हज़ार के बराबर है। एक बात ध्यान रखना कि एक सौ पच्चीस को जब हज़ार से भाग देते हैं तो आठ बार जाता है, दस हज़ार से देंगे तो अस्सी बार, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई? अस्सी। तो दो सौ सोलह में आप अस्सी का मल्टीप्लाई कर दो, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो एक जीरो तो ये है ही है, आठ आठ छः के अड़तालीस का आठ चार, आठ एक आठ और चार बारह का दो, आठ दूनी सोलह और एक सत्तर है। यही तो मैंने बताई थी, ठीक है, सारी कैलकुलेशन बच जाएगी, बस थोड़ा सा स्टार्टिंग में स्ट्रगल कर लो आप, जो बताया है उसको समझिए। आगे बढ़ें।